परिचाए क्या आपने कभी निमने लिकित खादे पदार्थूं जैसे शीतल पेयों, घी, ब्रेड, दूद, नमक के पैक पर शुद्ध शब्द लिखा देखा है? जी हाँ, इन सभी पर शुद्ध लिखा होता है. तो आईए पदार्थों की शुद्धता के बारे में चर्चा करें. उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निमन करने में सक्षम हो जाएंगे. मिश्रणों के वर्गी करन के बारे में जानना, मिश्रणों और शुद्ध पदार्थों के गुण धर्मों को पहचानना किसी विलियन की सांद्रता को समझना मिश्रणों और शुद्ध पदार्थों में अंतर को पहचानना निलंबन और कोलाइडल के गुण धर्मों को पहचानना मिश्रणों के अव्यवों को वाशपी करण, अब केंदरन तथा निस्तारन त्वारा प्रिथक करना मिश्रणों का वर्गी करण रासायनिक संगटन के आधार पर पदार्थों को दो प्रकारों में वर्गी करित किया जा सकता है पदार्थ शुद्ध पदार्थ या मिश्रण होते हैं शुद्ध पदार्थ दो प्रकार के होते हैं शुद्ध पदार्थ तत्व और योगिक होते हैं मिश्रण दो प्रकार के होते हैं मिश्रण समांगी और विश्मांगी होते हैं शुद्ध पदार्थ और मिश्रण शुद्ध पदार्थ वो पदार्थ होता है जिसमें केवल एक प्रकार का पदार्थ यानी तत्व अत्वयोगिक होता है उधारणार्थ आयरन, कॉपर, हाइड्रोजन, जल इत्यादी मिश्रण वह पदार्थ होता है जिसमें दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थ होते हैं उधारनार्थ, समुद्री जल, खनिच, मृता अत्याती शुद्ध पदार्थों एवं मिश्रणों में अंतर आईए अब एक नजर शुद्ध पदार्थ और मिश्रण के भेदों पर डालते हैं शुद्ध पदार्थ, मिश्रण शुद्ध पदार्थ में केवल एक प्रकार का पदार्थ होता है मिश्रण में दो या तो से अधिक पदार्थ होते हैं शुद्ध पदार्थों को भौतिक विधियों द्वारा अलग-अलग पदार्थों में प्रथक नहीं किया जा सकता। मिश्रण को भौतिक विधियों द्वारा इसके अव्यवों में प्रथक किया जा सकता है। शुद्ध पदार्थों के अपने निश्चित गुण धर्म होते हैं। मिश्रण अपने अव्यवों के गुण धर्मों को दर्शाता है। मिश्रणों के प्रकार समांगी मिश्रण या एक समान संगठन वाला मिश्रण होदा है। इस मिश्रण के कण नगन आखों से नहीं देखे जा सकते। विलियन और इसके गुण धर्म जल में आयोडीन यानि टिंक्चर आयोडीन तथा सोडा वाटराथी विलियन है। कॉलाइडल विलियन कॉलाइडल विलियन दू या तू से अधिक पदार्थों का विश्मांगी मिश्रण होता है। उधारनार्थ जल में स्टार्च का मिश्रण अंडे की अल्बुमिन का जल में मिश्रण दूद धूल या धूएं से युक्तवायू कॉलाइडल विलियन के गुणधर्म कॉलाइडल विलियन एक विश्मांगी मिश्रण होता है इसमें उपस्थित कड़ों को नगन आखों से नहीं देखा जा सकता विले के कड़ों को चान कर अलग नहीं किया जा सकता विले के कड़ों तल पर नहीं बैठते तथा विलियन स्थाई होता है विलियन के कर्ण विलियन से गुजरने वाली प्रकाश की किरण को फैला देते हैं और इन से गुजरने वाले प्रकाश के मार्ग को देखा जा सकता है निलंबन और इसके गुण धर्म निलंबन दो या दो से अधिक पदार्थों का विश्मांगी मिश्रण होता है उधारणार्थ जल और रेत का मिश्रण पिसे हुए चौक और जल का मिश्रण कोल गेट इत्यादी इसमें उपस्तित कड़ों को नंगन आँखों से देखा जा सकता है इसके कड़ तल पर बैठते जाते हैं तथा विलियन अस्थाई होता है इसके कड़ विलियन से गुजरने वाली प्रकाश की किरण को फैला देते हैं और इनसे गुजरने वाले प्रकाश के मार्ग को देखा जा सकता है इंडल प्रभाव जब प्रकाश की कोई किरण कॉलाइडल विलियन से गुजरती है तो कॉलाइडल करण प्रकाश की किरण को फैला देते हैं जिसके कारण विलियन में प्रकाश के मार्ग को देखा जा सकता है इसी प्रभाव को टिंडल प्रभाव कहते हैं किसी कमरे में जब प्रकाश की कोई किरण एक छोटे से चिद्र से प्रवेश करती है तो धूल के या धूएं के कड़ों से किरण के फैल जाने के कारण वहाँ टिंडल प्रभाव देखा जा सकता है धुदप में उपस्थित जल की बूंदों द्वारा प्रकाश के फैल जाने के कारण घने जंगलों में भी टिंडल प्रभाव को देखा जा सकता है विलियन की सांद्रता किसी विलियन की सांद्रता विले की वह मातरा है जो विलियन या विलाइक की दी गई मातरा में उपस्तित होता है किसी विलियन की सांद्रता विले का वो द्रवेमान है जो विलियन या विलाइक के दीए गई द्रवेमान में उपस्तित होता है विलियन की सांद्रिता उस विलियन के दिये गए आयतन में उपस्थित विले के द्रवेमान के रूप में भी दर्शाई जा सकती है मिश्रण के अव्यवों का प्रिथक करण विश्मांगी मिश्रणों के अव्यवों को निम्न विधियों द्वारा प्रथक किया जा सकता है वाश्पी करण, अपकेंद्रण, निस्तारण, प्रथक करण कीब की जाहता से उर्धुपातन, क्रोमेटोग्राफी, आस्वन और प्रभजी आस्वन वाश्पी करण, यह विधि वाश्पी कृत हो सकने वाले अव्यव यानि विलाय को वाश्पी कृत ना हो सकने वाले अव्यव यानि विलै से प्रथक करने के लिए अपना ही जाती है चित्र में बारिश का पानी बिजली कड़कने के पश्चात गर्म सतह से वाश्पिक्रित होकर उड़ जाता है अपकेंद्रण किसी भी मिश्रन से अधिक घनत्व वाले कड़ों और हलके कड़ों को अपकेंद्रिय यंद्र का प्रियोग करते हुए प्रथक करने की यह विधी अपकेंद्रण कहलाती है यदि किसी अपकेंद्रिय यंद्र में हम थोड़ा सा दूद लें और उसे तेजी से घुमाएं तो क्रीम दूद से अलग हो जाती है क्यूंकि क्रीम का घनत्व दूद से कम होता है इतक करण कीप की सहयता से निस्तारण इस विधी का प्रयोग परस पर अगुलन शील द्रवों को प्रथक करने के लिए किया जाता है इसमें द्रव अपने अपने घनत्व के आधार पर विभिन पर्तों में बढ़ जाते हैं यदि हम केरोसीन तेल और जल कमिशरण एक प्रथक करण कीप में डालते हैं तो तेल और जल की अलग-अलग परतें बन जाते हैं स्टॉप कार्क को खोल कर जल को प्रथक किया जा सकता है जल के पूरी तरह निकल जाने के बाद स्टॉप कार्क को दोबारा बंद किया जा सकता है क्या आप जानते हैं जल में सोना माइकल फराडे दौरा बनाया गया एक प्रसिद कॉलाइट था। ये अभी भी है लंदन के रॉयल संस्थान के संग्रह में और अभी तक इसके कण तल पर नहीं बैठे हैं। एक समों के तौर पर कॉलाइट की पहचान थौमस ग्रहम ने सन 1860 में की थी। उन्होंने मैसूस किया कि जिलेटिन और स्टार्च जैसे पदार्थ जल में शरकरा अथवा नमक की अपिक्षा बहुत धीमी गती से विस्रित होते हैं। साथ ही ये भी देखा कि ये उन छिलियों के भी पार नहीं जा पाते जिनसे नमक और शरकरा आसानी से पार हो जाते हैं। ग्रहम ने ये भी पाया कि नमक और शरकरा के क्रिस्टल्स बनाए तो जा सकते हैं पर जिलेटिन अथवा स्टार्च के नहीं। इस नए प्रकार के मिश्रण जो निलंबन और विलियन से अलग था उसको परिभाशित करने के लिए कोलाइट ग्रीक शब्द गलू से शब्द की खोज उन्होंने ही की। सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं। निलंबन एक विश्मांगी मिश्रण होता है। कॉलाइड एक ऐसा विश्मांगी मिश्रण होता है जिसमें उपस्थितकन इतने छोटे होते हैं कि नगन आखों से देखे नहीं जा सकते हैं। लेकिन इतने बड़े होते हैं कि प्रकाश को फैला सकें।